मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं AK service and food equipment channel और इस वीडियो में हमारे पास है 18 लीटर का gas fryer temperature controller के साथ। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप 18 लीटर gas fryer को यूज़ कर सकते हैं, क्या फीचर्स है, क्या डिटेल्स और इसकी जो प्राइसिंग है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो 18 लीटर का gas fryer है पूरा का पूरा स्टील स्टील मटेरियल से बना है, काफ़ी हैवी बॉडी में। और आप देखते हैं इसके जो मेन फंक्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इग्निशन सिस्टम है जिसे आपको नोब को रोटेट करना है एंटी क्लॉकवाइज और इसके बाद इसका इग्निशन सिस्टम वर्क करेगा। और इसके बाद है यहाँ पर temperature Controller, जहाँ पर आप 220 डिग्री तक का टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं और जो यहाँ पर मिनिमम टेम्परेचर है वो आपका 160 सेल्सियस डिग्री है और जो मैक्सिमम है आपको 220 सेल्सियस डिग्री तक का टेम्परेचर को सेट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर आपको दिखाया है। और उसमें किसी भी तरीके के लाइट के फंक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये सबसे ज़्यादा बेस्ट फीचर आप किसी भी कार्ड पर या किसी भी स्टोर पर लगा सकते हैं, बिना इलेक्ट्रिसिटी के टेम्परेचर को मेंटेन करता है। ये इसके ऑयल को ड्रेन करने के लिए जो भी आपका ऑयल है fryer के अंदर उसको बाहर निकालने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये टेबल टॉप है, आप देख सकते हैं किसी भी टेबल टॉप सरफेस पे इसे रख सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका पूरा का पूरा कवर है जो कि कवर करता है पूरा स्टील स्टील मटेरियल से। और आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लास्टिक हैंडल है जिससे कि आप इसे सेफली आराम से रख पाएँ और ये हीट नहीं होता है। तो इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी बास्केट है, तो आप देख सकते हैं इसकी बास्केट काफ़ी ज़्यादा बड़ी है 18 लीटर कैपेसिटी के अकॉर्डिंग। और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हीटिंग का प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा अलग है बाकी gas fryer से, जो कि आपने 6 लीटर 12 लीटर में देखा है। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं स्टील की प्लेट है, इसको जैसे आप रिमूव करेंगे तो आप देख पाएंगे यहाँ पर ये ट्यूब्स हैं और यहाँ पर जो ऑयल हीट होगा इन ट्यूब्स के थ्रू हीट होगा। और यहाँ पर ये सेंसर लगा हुआ है जो कि आपके टेम्परेचर को मेंटेन करता है। और ये यहाँ पर सिस्टम है, यहाँ पर जो temperature Controller है यहाँ पर ये गैस के साथ कनेक्टेड है जो कि इसे सेंस करेगा और सेंस करने के बाद ये ऑटोमेटिकली गैस के वाल्व को बंद कर देगा, जिससे कि ये आपके टेम्परेचर को मेंटेन करेगा। और जैसे ही टेम्परेचर रिड्यूस होगा ये ऑटोमेटिकली गैस के वॉल को खोल देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो ट्यूब्स हैं एसएस की, इनके हर तीनों ट्यूब्स के अंदर बर्नर फिटेड हैं और ये बर्नर हीट होंगे। हीट होने के बाद यहाँ पर जो ऑयल है, ऑयल हीट होना स्टार्ट होता है। तो ये इस तरीके से फंक्शन वर्क करता है। और अभी मैं आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा कि कैसे इसे ऑपरेट करना है, तो उसके बाद आपको एग्जैक्टली पता चल पाएगा कि किस तरीके से ये ट्यूब्स गर्म होती हैं और कैसे आपका ऑयल होता है। तो यहाँ पर जो मिनिमम ऑयल है, यहाँ पर आपका मिनिमम छः लीटर ऑयल आएगा जो कि ट्यूब्स को कवर करेगा। और ट्यूब्स को कवर करने के बाद ये इस तरीके से कवर हो जाएगा।
तो ये मिनिमम छः लीटर ऑयल यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको फ्राई करने के लिए यहाँ पर जो मिनिमम है, यहाँ पर मिनिमम कैपेसिटी है इसकी चौदह लीटर। यहाँ तक जब आप फिल करेंगे ऑयल को तो करीबन यहाँ तक आएगा आपका छः लीटर और इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा चौदह लीटर। उसके बाद आप इसमें कुछ भी फ्राई कर सकते हैं और अगर आपको इसमें और ज़्यादा कैपेसिटी बढ़ानी है तो इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है वो आपकी अट्ठारह लीटर कैपेसिटी है। अट्ठारह लीटर कैपेसिटी इसमें आप कर सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं कि इसमें ऑयल फिल करते हैं हम, जिससे कि आपको पता चल सके। पैकेट लेकर ऑयल के। और मैं आपको जब तक इसमें ऑयल के पैकेट्स आते हैं तब तक मैं इसकी आपको बाकी डिस्क्रिप्शंस दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका नेम है gas fryer, मॉडल नंबर है ए एस जी एफ अट्ठारह, गैस टाइप है एल पी जी और एयर प्रेशर देख सकते हैं आप यहाँ पर अट्ठाईस सौ पी है और जो साइज़ है तीन सौ पंद्रह, छः सौ साठ और पाँच सौ पैंतीस है और मैन्युफैक्चरिंग डेट है। और जो यहाँ पर गैस का जो फंक्शन है आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर कनेक्टर लगा हुआ है, गैस इनलेट का ऑप्शन है, जैसे कि इसमें वीडियो में भी आप देख सकते हैं गैस इनलेट। आपको यहाँ पर सिंपल इसे कनेक्ट करना है और सिलेंडर से उसके बाद आप इसे ऑपरेट कर पाएंगे। तो ये सारा प्रोसेस था। अब स्टार्ट करते हैं किस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम fryer के अंदर ऑयल को यूज़ करेंगे और वीडियो को हम स्पीड इंक्रीज़ कर दी है जिससे कि आपको और शॉर्ट वीडियो हो और जिसमें आप पूरा प्रोसेस देख पाएँ। तो यहाँ पर हमने जो पहला पैकेट है ऑयल का वो डाल दिया है और इसी तरीके से हम बाकी पैकेट्स के भी ऑयल को यूज़ करेंगे और फिर आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप ऑयल को हीट करेंगे और टेम्परेचर को मेंटेन कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमारा दूसरा पैकेट है, आ, दो पैकेट हो चुके हैं हमारे दो लीटर और इसके बाद हम तीसरे पैकेट को यूज़ करेंगे और टोटल यहाँ पर हम आठ लीटर ऑयल को यूज़ करेंगे फ्राई करने के लिए। और ये अब हमारा तीसरा पैकेट है और तीसरे पैकेट के बाद हमारा जो मिनिमम ऑयल होता है वो यहाँ पर छः लीटर सिर्फ ट्यूब्स को कवर करता है और ट्यूब्स को हीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो अब यहाँ पर हमारा जो है ये चौथा पैकेट है, तो यहाँ पर चार लीटर ऑयल आ चुका है और अभी ट्यूब्स पूरे के पूरे कवर नहीं हुए हैं। और ये अब हमारा पांचवा पैकेट है और इसके बाद आप देख पाएंगे साइड में थोड़ा सा ऑयल आपको दिखाई देगा और यहाँ पर जैसे ही पूरे छः पैकेट हो जाएंगे तो हमारे जो ट्यूब्स हैं वो कवर हो गए हैं। तो ट्यूब्स को कवर होने के लिए मिनिमम छः लीटर ऑयल की कैपेसिटी रिक्वायर्ड होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर छः लीटर ऑयल पूरा हो चुका है और यहाँ पर ट्यूब पूरे के पूरे कवर हो चुके हैं। और इसके बाद यहाँ पर आपको जो ऑयल एक्स्ट्रा यूज़ करना है जिसमें आप अपने आइटमों को फ्राई कर लें और यहाँ पर जो मिनिमम कैपेसिटी होती है वो आपकी चौदह लीटर होती है और मैक्सिमम अट्ठारह। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पहला पैकेट ऐड है जो कि ट्यूब के ऊपर है, तो यहाँ पर ये सात लीटर ऑयल हो चुका है और ये अब हम यहाँ पर आठवां पैकेट डालेंगे। तो ये टोटल आठ लीटर कैपेसिटी हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं फ्राई करने के लिए। पर आपको अगर जैसे आइटम ज़्यादा है तो आपको मिनिमम चौदह लीटर रखना है। हम सिर्फ एक डेमो पर्पस के लिए यहाँ पर आठ लीटर ऑयल को यूज़ कर रहे हैं। और अब स्टार्ट करेंगे कि किस तरीके से पूरा प्रोसेस आसान है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इग्निशन सिस्टम है जिसको आपको उल्टी तरफ घुमाना है और इसे घुमाने के बाद यहाँ पर इसके फायर ट्यूब्स होते हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपको इसे प्रेस करके रखना है और काफ़ी देर तक आपको इसे थोड़ी देर के लिए करीबन पाँच सेकंड के लिए इसी पोजीशन में रखना है। जब आप इसके में साउंड सुनाई देगा गैस निकलने का, तो यहाँ पर जब थोड़ी सी गैस निकलती है इसमें से, वॉल में से, उसके बाद आप इसे घुमाना है। तब आप देख सकते हैं इस तरीके से फायर हो जाएगा। जब यहाँ पर आधा हिस्सा आ जाता है फायर होने का तो आपको इसे धीरे धीरे रोटेट करना है पूरा यहाँ तक। जब आप इसे पूरा रोटेट करेंगे यहाँ पर, उसके बाद छोड़ेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बर्नर है, यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन बर्नर है, एक, दो और यहाँ पर तीन फायर ट्यूब्स हैं जिनके थ्रू जो ऑयल होता है वो ऑयल हीट होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा इग्निशन सिस्टम है और यहाँ पर पायलट है जिनकी थ्रू जिनकी हेल्प से यहाँ पर जो ऑयल होता है वो ऑयल हीट होता है। और ऑयल हीट होने के बाद यहाँ पर जो temperature Controller है हमारा, ये टेम्परेचर को मेंटेन करता है, जो कि हमने 160 सेल्सियस डिग्री पे टेम्परेचर किया हुआ है। और अब हम इसे स्लाइड कर देते हैं इन, तो आप देख पाएंगे कि जो ऑयल है वो हीटिंग होना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर हम टाइम को भी कैलकुलेट करेंगे। तो अभी जो 12:45 हमारा टाइम हो रहा है और इसके बाद आपको पता चल सकेगा कि कितने टाइम में हमारा ऑयल जो हीट हो रहा है, हम इसे कवर कर देते हैं fryer के ढक्कन को इस तरीके से हम कवर कर देंगे। और इसको जो गैस का कनेक्शन है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, वो काफ़ी ज़्यादा आसान है। आपको एक डोमेस्टिक रेगुलेटर लगाना है किसी भी ब्रांड का, चाहे वो इंडियन भारत किसी भी ब्रांड का हो तो आप लगा सकते हैं। यहाँ पर गैस पाइपलाइन कनेक्ट करनी है और गैस पाइपलाइन कनेक्ट करने के बाद आपको सिर्फ इग्निशन सिस्टम पे वर्क करना है और ये ऑटोमेटिकली Temperature Controller के थ्रू काम करेगा। और यहाँ पर एग्जॉस्ट हुड है, जो कि जो मैंने फायर ट्यूब्स अंदर लगी हुई हैं इसमें बर्नर, वो हीट हो के यहाँ से उनका स्मोक निकलता है। तो आप यहाँ पर ऊपर अपना एग्जॉस्ट होगा तो एग्जॉस्ट रख सकते हैं, जिससे जो भी एक्स्ट्रा स्मोक होता है वो वहाँ से बाहर निकल जाएगा और ये इसी तरीके से टेम्परेचर को मेंटेन करेगा। अब इसकी प्राइस के बारे में डिस्कस करते हैं, क्योंकि इसका जो प्राइस है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी जो कैपेसिटी है वो आपकी 18 लीटर ऑयल की कैपेसिटी है। इसका जो प्राइस है वो आपका पच्चीस हज़ार प्लस जीएसटी है।
अट्ठारह लीटर gas fryer का। और मिनिमम आप इसमें चौदह लीटर ऑयल फिल कर सकते हैं और इसमें आप samosa, tikki, burger French fries, chicken, fish जितने भी आइटम फ्राई करने वाले हैं, समोसा, वो सारे आइटम्स को आप फ्राई कर सकते हैं और ये पूरा का पूरा हैवी मटेरियल स्टील स्टील पे आ, बना हुआ है, जो कि हाई ग्रेड फ़ूड मटेरियल है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑयल्स में ड्रॉप आना स्टार्ट हो चुके हैं, क्योंकि जो हीटिंग होती है वो पहले ट्यूब हीट होते हैं। ट्यूब हीट होने के बाद यहाँ पर हमारा ऑयल स्टार्ट हो जाता है हीट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बबल्स आना स्टार्ट हो चुके हैं और ये टेम्परेचर को मेंटेन करेगा। और यहाँ पर बास्केट है, तो यहाँ पर आप के पास जो मैंने सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर था कि यहाँ पर इसे किसी भी तरीके का कोई भी इलेक्ट्रिक का फंक्शन रिक्वायर्ड नहीं है, सिर्फ यहाँ पर ये temperature Controller ही ऑटोमेटिकली हीट के थ्रू सेंस करता है आपकी हीटिंग को, और सेंस करने के बाद ही ऑटोमेटिकली जैसी हीटिंग रिड्यूस होगी ये ऑटोमेटिकली गैस के वॉल को खोलता है और बंद करता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो फायर ट्यूब्स हैं, यहाँ पर जो बर्नर्स हैं, हर एक पाइप में जा रहे हैं तीन, तो इन तीनों को ये रोक देता है और सिर्फ यहाँ पर जो पायलट सिस्टम है, सिर्फ पायलट सिस्टम चलता है। जैसा कि अभी मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो को शॉर्ट करते हैं और उसके बाद टाइमिंग में आपको बताऊंगा कि कितने टाइम में ये हीट कर चुका है ऑयल को। और अब आप देख पाएंगे करीबन जो टाइम हो रहा था 12:45 था, और अभी यहाँ पर जो टाइम हो रहा है वो एक बज रहा है, यानी 15 मिनट बाद यहाँ पर जो टेम्परेचर था 160 सेल्सियस डिग्री वो कवर हो चुका और यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा टेम्परेचर किया हुआ है 170 सेल्सियस डिग्री, 10 डिग्री बढ़ाया हुआ है, जिससे कि आपको एग्जैक्टली पता चल सके कि किस तरीके से यहाँ पर जो Temperature Controller है वो काम करता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो फायर ट्यूब्स हैं, जो बर्नर थे, आप देख सकते हैं तीनों यहाँ पर ये सिर्फ रेड कलर में इंडिकेट हो रहे हैं और ये ऑफ हो चुके हैं। और ये जैसे ही टेम्परेचर रिड्यूस होगा ऑयल का, ये ऑटोमेटिकली फिर से फायर ट्यूब्स ऑन हो जाएंगे, जो कि ये Temperature Controller इन्हें कंट्रोल करता है। तो यहाँ पर हमारा 15 मिनट में 170 सेल्सियस डिग्री टेम्परेचर आ चुका है और ये पूरा का पूरा ऑटोमेटिक फंक्शन में वर्क करता है। यहाँ पर जो फ्लेम चल रही है अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो फ्लेम है इसके अंदर वो सिर्फ इसके पायलट के लिए चल रही है। जैसे ही Temperature Controller कम, जैसे ही टेम्परेचर कम होगा, ये ऑटोमेटिकली Temperature Controller जो इसके गैस के वॉल्व होते हैं वो उसको खोलेगा और यहाँ पर जो फायर ट्यूब्स जो यहाँ पर ट्यूब्स लगी हुई हैं इनको ऑटोमेटिकली स्टार्ट कर देगा। और देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको ऑयल दिखाता हूँ, हमारा जो ऑयल है वो पूरा हीट हो चुका है और यहाँ पर 170 सेल्सियस डिग्री पे और यहाँ पर ये बबल दे रहा है। तो ये पूरा का पूरा ऑटोमेटिक फंक्शन पे वर्क करता है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया था। तो यहाँ पर जो ऑयल है उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा रिड्यूस होने में टेम्परेचर को। जैसे ही टेम्परेचर का यहाँ पर कनेक्शन मैंने आपको बताया था, यहाँ पर इसके साइड में एक सेंसर लगा हुआ है जो कि ऑयल को सेंस करता है, उसके बाद उसको हीट करता है और वही इसको temperature Controller को मेंटेन करता है। तो यहाँ पर अभी हमारा 170 सेल्सियस डिग्री आ रखा है। जैसे ही 170 सेल्सियस डिग्री से 10 डिग्री रिड्यूस होगा, ये ऑटोमेटिकली हमारे temperature Controller को स्टार्ट कर देगा और आप इसके फायर ट्यूब्स को देख पाएंगे। यहाँ पर जो बास्केट की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है और हमारे पास और भी ज़्यादा मॉडल्स हैं इलेक्ट्रिक fryer के। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक है manual gas fryer six litre capacity का, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर दूसरा fryer है हमारा छः लीटर कैपेसिटी का इलेक्ट्रिक में, आप ये देख सकते हैं। यहाँ पर डबल बास्केट है, ये इलेक्ट्रिक fryer भी देख सकते हैं। और यहाँ पर टेन लीटर कैपेसिटी है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे वेरिएंट है gas fryer के और इलेक्ट्रिक fryer के, आप इन सभी की वीडियोस देख सकते हैं। तो और हमारा जो टेम्परेचर है उसको रिड्यूस होने में काफ़ी टाइम लगता है, जैसा आपको पता है ऑयल को रिड्यूस होने में टेम्परेचर को टाइम लगता है और उसके बाद ही यहाँ पर हमारा जो वेल फंक्शन है वो स्टार्ट होगा। और मैं जैसे ही वो स्टार्ट होता है मैं वीडियो को फिर से स्टार्ट करूँगा और आप देख पाएंगे।
और यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो रिड्यूस हो चुका है। जैसे ही टेम्परेचर कम होता है ये ऑटोमेटिकली जो वॉल होता है वो ऑटोमेटिकली गैस को खोल देता है और यहाँ पर जो हीटिंग है वो बर्नर के थ्रू हीटिंग स्टार्ट हो जाती है। और यहाँ पर हम मट्ठी और समोसे को फ्राई कर रहे हैं। आप इसमें हर टाइप के आइटम को फ्राई कर सकते हैं, टिक्की, समोसा, burger patties और chicken, fish, chicken legs और हर टाइप के आइटम जो भी आप फ्राई करना चाहते हैं वो सभी आइटम को फ्राई कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही टेम्परेचर एक सौ नब्बे सेल्सियस डिग्री पे पहुंच चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑटोमेटिकली जो बर्नर होते हैं वो ऑफ हो जाते हैं। सिर्फ यहाँ पर जो पायलट फंक्शन है वो ऑन रहता है और जैसे ही यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो रिड्यूस होता है, यहाँ पर जो temperature Controller है वो ऑटोमेटिकली गैस वॉल्व को ओपन कर देता है और यहाँ पर जो पायलट है उसके जो बर्नर जल रहे हैं उससे ऑटोमेटिकली जो ट्यूब के बर्नर है वो ऑन हो जाते हैं और इसी तरीके से ये टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। ये जो वेल है ये ऑटोमेटिकली फंक्शन होता है। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए AK Service and Food Equipment channel को, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और जी और विजिट कर सकते हैं W W dot A K food equipments dot com पर और मेल कर सकते हैं info at the rate A K food equipments dot com पर। और thank you for watching our channel and make sure to subscribe AK Service and Food Equipment channel.